Hello friends, welcome to SH Fashion world. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ टू कलर में ये बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन। ये देखिए, ये बनाने में भी आसान है, तो देखने में देखिए कितना प्यारा ये लग रहा है। तो आप इसको किसी भी प्रोजेक्ट पर बना सकते हो। Ladies sweater पर बनाइए या baby sweater, shawl, muffler या कुछ भी आप बना सकते हो, baby cap, किसी भी प्रोजेक्ट पर आप बनाइए जो भी आप टू कलर में बनाना चाहते हो।
इसको बनाने के लिए आपने शुरू
तो चलिए इवन नंबर में फंदे रखने हैं, जैसे दो, चार, छः, आठ, इस तरह से फंदे रखने हैं। मैंने यहाँ पर रखे हैं टोटल ट्वेंटी एट स्टिचेस। तो चलिए, अब आपने दो कलर की वूल ले लेनी है। मैंने ऑरेंज और ये वाइट कलर की वूल ली हुई है। जिस भी दो कलर से आप डालना चाहते हो उससे आप एक कलर से बॉर्डर डाल लीजिए।
पहले आप
जैसे मैंने यहाँ पर ऑरेंज कलर से थोड़ा सा बॉर्डर डाला हुआ है, उसी तरह से आप भी बॉर्डर डाल लीजिए और बॉर्डर के बाद हम ये डिज़ाइन शुरू करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, अब हम वाइट जिस भी कलर से आप ये डिज़ाइन डालना चाहते हो उस कलर से आप बॉर्डर के बाद बुनना शुरू कीजिए। तो क्या करेंगे हम, देखिए बॉर्डर के बाद पहली रो है हमारी ये राइट साइड से, धागा हम चेंज करेंगे और ये पूरी रो हम यहाँ पर सीधी बनाएंगे। इस तरह से हम ये पूरी रो सीधी बनाएंगे, रो वन राइट साइड से। अब आ जाइए रो टू में रॉन्ग साइड से। अब रो टू रॉन्ग साइड से हम पूरी रो ये उल्टी ही बनाएंगे। रो टू और जितने भी हमारी रॉन्ग साइड से रो पड़ेंगी वो हम सारी उल्टी ही बनाएंगे। अब आ जाइए रो थ्री में राइट साइड से। अब यहाँ पर इस रो को आप ध्यान से देखिएगा। अब यहाँ पर क्या करेंगे हम, रो थ्री में हम यहाँ पर धागा चेंज कर लेंगे। ऑरेंज कलर का धागा मैं यहाँ पर लगा रही हूँ। एक फंदा सीधा बना लेंगे, शुरू का जो फंदा है वो हम सीधा बना लेंगे धागा चेंज करके। अब आगे वाला फंदा देखिए, आगे हम क्या करेंगे, जो दूसरा फंदा है हमारा उसको हम यूं स्लिप कर देंगे, छोड़ देंगे और इस फंदे को हमने निकालना है। ये दो जो वाइट रो हमने बनाई थी वो हमने ये निकाल देने हैं दो धागे, और ये ऑरेंज कलर का फंदा हमने लेफ्ट नीडल में डाल देना है इस तरह से। और फिर देखिए ये जो धागे हमने निकाले, जो दो फंदे हमने निकाले वो भी हम ऊपर से डाल देंगे इस तरह से। और अब हम इनको इकट्ठा बना लेंगे।
एक फंदा हम ये बना लेंगे इस तरह से और एक फंदा और सीधा बनाएँगे। और देखिए इसके बाद हम फिर से यही रिपीट करेंगे। देखिए इस ये फंदा हम निकालेंगे, दो, ये जो व्हाइट है वो हम निकाल देंगे और ऑरेंज कलर का फंदा हम यहाँ पर पकड़ेंगे और इनको भी हम वापस से नीडल में चढ़ाएँगे और इनको सीधा बना लेंगे। इस तरह से देखिए ये डिजाइन हमारा आता जाएगा और एक फंदा सीधा, एक फंदा फिर से देखिए यहाँ पर इस तरह से हम निकालेंगे ये दो धागे और ऑरेंज कलर का फंदा हम वापस से लेफ्ट नीडल में डालेंगे और ये दो भी हम ऊपर से डाल देंगे और इनको सीधा बना लेंगे और एक फंदा और सीधा बनाएँगे। आगे वाला फंदा फिर से निकालेंगे और इसी तरह से आपने इस पूरी रो में करते जाना है। लास्ट में आपके पास बचेंगे, इस रो के लास्ट में आपके पास बचेंगे दो फंदे, वो आपने ऐसे ही सीधे बना लेने हैं ये वाले दो, और आगे वाली रो रॉन्ग साइड से आपने पूरी उल्टी बना लेनी है। और इस तरह से देखिए रॉन्ग साइड से भी मैंने रो कंप्लीट कर ली है फोर्थ रो, और देखिए ये हमारा डिजाइन यहाँ पर आ गया है। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत सा डिजाइन आता है। तो चलिए अब आपने रो वन से लेके रो फोर तक कंटिन्यू करना है, जितना भी आप डिजाइन डालना चाहते हो। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कीजिएगा और अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।